नमस्कार हेलो आदाब एंड वेलकम तो इन वीडियो गीम्स यूट्यूब चैनल और क्रिकट वर्ड कप दोजा अनिस की गीमिंग सिरीज में आपका स्वागत है जिसके अंदर आज के दिन मैश नमबर 31 में मैश नमबर 31 में भिडने वाली है बांगला देश और अफगानिस् आफगानिस्तान ने पिछले मैश में जिस तरह से इंडिया के सामने परफॉर्म किया था बैटिंग में थोड़ा पीछे पड़ गए बगर बैटिंग में थोड़ा बहुत किस्मत साथ देती या थोड़ा बहुत फाइट बैक कर देते तो साहएद मैच भी जीच जाते जो है जहां पर होने वाला है वो रोस बॉल क्रिकट ग्राउंड है अब मैं ग्राउंड के नाम के इसाफ से जा रहा हूं अभी नटिंगम में रख रहा हूं मैच डस्क का एट्मोस्फियर होगा ग्रीन पिछ नहीं हाड पिछ रखते हैं एंट्री को स्किप करते हैं इंट्रो बैटिंग जाओंगा पहले यहां पर यहां पर टेल्स के साथ गए हैं मसरफी मुर्थ जैंख यहां पर और टॉस्प जीता कौन है मसरफी मॉर्थ जाहें हैं यहा था है हम लोग जीते हैं टॉस्व और पहला ही डिसिजिए नमारा बैटिंगा हुए एक्सपर्ण मोड में खेल रहे हैं हम लोग रियल क्रिकेट 19 और एक रोमांचक मैच की उम्मीद है क्योंकि जिन लोगों ने गेम खेले गी उन्हें पहले से बता होगा मैं बता दे रहा हूं जिनको नहीं पता है कि इस गेम में रन डिफेंड करना बहुत मुस्किल है नैसनल एंथम के साथ यहां प बांगलादेश का हाथ इस मैच में आगे है क्योंकि बांगलादेश भी इसी दोर से गुजरी थी जो अफ़गानिस्तान अभी है वह लगवाद पांच-छे साल पहले पांच-छे साल नहीं और पहले मेरे ख्याल से थोड़ा और पहले जाएंगे अम लोग बांगलादेश सेम इसी दोर पे थी वर्ड़कप में उतरती थी सबसे मिनो टीम कहला दी ती कि यार ये टीम के सामने तो हम लोग जीती जाएंगे लेकिन फाइट बैक देती थी देते देते वर्ड़कप का एक्स्प्रियेंस कर करके बड़ी टीमों के सामने खेल खेल के आज ऐसे हालात है है कि क्वालिफाइब हो सकती है सेमी फाइनल में अगर मैच जीते सारे तो और थोड़ा बहुत लग साथ दे जाए तो कि बंगलादेश से जीता है टॉस पहले बैटिंग का फैसला हम लोग उटो प्ले करने वाले हैं चालीस ओवर का यहां पर पांच ओवर के बाद 35 रन साथ के रंडेट को पकड़ के रखा है लेकिन घटेगा यह तोड़ा सा बढ़ेगा यह फिर घटेगा नहीं और यहां नौरन है और मुस्ट साथ के थोड़ा सा उपर है 140-20 के बाद 7 कोई पकड़ के रखा है देखना होगा कब तक पकड़ पाता है यहां पर यहां पर छूड़ गया है साइद जी यह 175 होना जाहे दा 169 हुआ है और यहां पर तो पूरी तरह से 14 रंद बीचे हो गया है यहां पर साथ के रंडेट से अभी बात करें अगर प्रेडिक्शन की तो गूगल और जो आई सी सी का क्रिकेट का है प्रेडिक्शन उस पर सेवनटी नाइन परसेंट लोग बंगला देश को प्रेडिक्ट कर रहे हैं जीतने के लिए और 21% लोग है जो अफगानिस्तान को के बाद 248 जो कि बहुत ही कम रहन है बहुत ही कम रहन है और बैटिंग में इस समय मेहमद उल्ला और रह्मान इसके बाद एक और बैट्समें आएंगे हसन मिराज यहां पर रशीद खांद के इंदबाजी में यहां पर अब सुरू होगा असली मैच इस फिल्डिंग सेटप की बात करें तो नॉर्मल फाई पहले ही लगा दिया इन्होंने यह बहुत पड़ी सर्प्राइज की बात है क्योंकि नॉर्मल फाई एक ऐसी फिल्डिंग सेटप है जो लगबग शौक के खाने के बार लगाते हैं अच पहली बार इन्होंने चल्दी चाहिए अब हरी एक ओवर में 10 तो मिलेगा नहीं क्योंकि मुझे भी पता है कि एक दो ओवर ऐसे होंगे जहां पर कम रन आएंगे और एक दो ऐसे भी होंगे जहां पर बड़े रन ले सकते हैं तो सब मिक्स करके हमें खेलना होगा और कोशिश करने होगे 350 पर पहुँचें किसी भी तरह से गिरते पड़ते कुछ भी हो 350 कम से कम स्कोर कार्ट पर रखना होगा अगर यह मैच पांगलादेश को जीतना है तो अब गानिस्तान चाहेगी इस मैच में कि पांगलादेश को फिर से कम रनों पर आउट किया जाए क्योंकि बॉलिंग अटैक जो है वो पां बंदा मान लो डिफेंसिव करके खेल रहा है तो दूसरा बंदा उसको साथ देगा यह बहुत कम होता है कि सिंगल नहीं डबल में कनवर्ट होगा इस पार पांच रन अल्ड़ी आ चुके है चार गेंदों में यहां पर दो रन और आया है तो पांच गेंदों के बाद साथ रन आया है पहली ओवर से अब एक किन्त बाकी है देखना है तीन रन आ पाता है कि नहीं क्योंकि दस से ज्यादा का रिक्वाइर रन रेट है अगर थ्री फिप्टी डालना है तो आपको थ्री दस के ऊपर के रन रेट से रन बनाने होगे कम से कम दस तो है ही है नौ रन के साथ पूरा हुआ है और नॉर्मल फायो फिल्डिंग है अगर बात करें बैट्समैन की मेहमद उल्ला और रहमान में चमता तो है बड़े शॉट लगाने की अब बॉल उस तरह की आनी चाहिए गेंद उस तरह की आनी चाहिए हमने एक जगा खोजी है मैं वहाँ की कोशिश करता हूं थोड़ा बहुत रिस्क रहे है ईगा लेकर अब क्या कर है बिना रिस्क थे क्या आप कुछ कर नहीं सकते हैं यहांपर बहुत अलग ताइप का शॉट खेलने कर दे लेकिन गें तक कंपौचे नहीं कोशिश होगा फिर से यहांपर सिंगल लेने की दू पिछली गेन पे बिलकुल यहीं हुआ यहां फिर से दूसरा डाल रहे हैं समवल के खेलना होगा सिंगल आएगा इस पर तीन गेदों के बाद तीन रन आया है अब बाकी की तीन गेदों में क्या होगा वह देखना होगा नभी आये हैं तीन और होने आये पंद्रा गेदों में 19 यहां पर ठीक ठाग हो रहा है कुछ बहुत खराब नहीं है बहुत अच्छा भी नहीं है क्योंकि अभी थीन गेंदे बाकी है अगर एकार चौका भी लगा देते हैं हम लोग तो हमारे लिए अच्छा होगा लेकिन लग नहीं रहे लगेंगे चार गें यह शौट क्यों खेर रहे हो मेरे भाई मैं मुदुल्ला गेंडॉट चली गई यह उपर से बहुत ही अजीव सा शौट था पता था नहीं लगने वाला है मुझे पहले ही पता था नहीं लगया पांच रन के साथ यह ओवर पूरा हुआ है पिछली ओवर में नौ आये ते इ आप रोकते हैं जब छोटे स्कोर पे तो बहुत बड़ी बात हो वही वर्ड़कप में सब सब फॉर्म में हो महीन सिंग धोनी का बैटिंग एवरेच चला गया था उस मैच में असी से उपर किसी का स्ट्राइक रेट ही नहीं रहा सिवा महीन सिंग विराट को लिए पूरे मैच में स्लो पिच भी थी थी थोड़ी बहुत लेकिन फिल भी अब मेहमद उल्ला यहाँ पर कोशिश जारी है वहमद उल्ला की लॉट्टेट लेते हैं यह शॉट मत खिलो भई मेरे यह शॉट बहुत इरिटेटिंग है अब मैं जो शॉट खिल रहा हूँ वह इस तरह का है नहीं जराबी फिर से मैं कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पर किनारा के लाओं सा लगाए या बल्ले का हैंडल का किनारा लगा है कीपर के ऊपर से निकल गई है कीपर समय ते कि कोशिश की लेकिन इतना क्विक रियक्शन कि कहां से कोई रोक बाउंडरी डाली स्कॉर कांट पर नॉर्मल फाइव फिल्टिंग अभी भी लगी हुई है इसको अगर बीड करना है आपको नॉर्मल फाइव को तो कम से कम तीन बाउंडरी एक ही ओवर में लगानी होगी तब यह फिल्टिंग सेटप नहीं जाएगा यह कि चाहता नहीं हो कि इस तरह का शॉट खेले यह पर फिर भी खेल रहा है गलत-गलत चाहता हैं कि वह रिवर्ट करके तो मैं खेल नहीं सकता कि बैक फूट पर खेलंगा तो शॉट कुछ अलग ही खेलेगा दस रंग के साथ ओवर पुरा हुआ है पिछली बार से तो लगबग दो कुना रना है लेकिन दस गड़बड यह हुई है कि पिछले दो ओवर अच्छे चले गए अब फिर से हम लोग कोशिश कर रहे हैं यहां पर आरे यही रीजन था यही रीजन था मैं इस तरह के शॉट न आइन में नहीं होगा क्योंकि हम थोड़ा सा ओफसाइड भी गए थे हम लोगप थोड़ा सा ओफसाइड भी गए थे और उसके बाद यह वह था देखते हैं यह तो आउट साइड ओप हो गया यह तो कशन बड़ी चाने जो डर ता वही हुआ है ऊपर से जाएगी कीन खराब एंपारिंग बहुत खराब एंपारिंग इस तरह की एंपारिंग यकीन नहीं हो रहा कि एंपार ने आउट दे कैसे दिया क्या सोच के मन में रिव्यू रिटेन हुआ है विकेट बची और मैं इसलिए बैक फुट पे नहीं खेल रहा हुए पिछली दो ओरो में मैंने कई बाव फ्रन्ट पुट पे खेला तो कई लोगों के मन में इस वाल होगा कि वाइग फ्रन्ट पूट पे क्यों खेल रहा है बैक फुट पे खेल व यहां पर हमारे पास बाउंडरी लगने का कोई मौका है नहीं को कि मैं जैसे लॉप्टेट खेलोंगा गेंज जाए कि सीधा प्लेयर के हाथ में या तो वन रन होगा या तो कैच आउट होगा और मोशली कैच आउट होने के चांस ज्यादा है यहां पर एक लेक साइट में गै कि यहांपर दो रूर यगे श्रफ तीन रन आया है पांच गेंदों में सिर्फ तीन रहा है ने चौक के एक सिसक्त की बहुत जरूवत है इसोर में दूसरी सबसे बड़ी प्राब्लम पइंदे नहीं आ रहे हैं यह एक बहुत बड़ा प्राप्लम है तेज गेंदबाजि ए तो फिर हमारी हालत यह है कि शौट लिमिटेड हो गया है मैं फिर से रिस्क लेने की कोशिच कर रहा हूँ अब अरे भाई रहमान दो गेंदे डॉन डल दी है फिर से डॉन चली गई है आपर गेंद मेरे क्यासे जीतेगा तो बांगलादेश यह मैच में क्योंकि ICC के लिए इस टूटनामेंट को इंटरेस्टिंग बनाना हो अगर तो बांगलादेश का जीतना बहुत जरूरी है मेरे क्यासे एक मैच अफगानिस्तान चीतेगी वर्ड कप खतम होने से पहले पता नहीं वह किसके सामने होगा क्योंकि बहुत मुझे नहीं लगता है कि ऐसा खराब रूर्णामेंट होगा कि सारे मैच हार जाएं क्या पता यही वह मैच हो क्या पता इसके बाद वाली मैचे बांगलादेश सब जीते हैं कोई बड़ी टीम को हरा है फिर से यहां पर सिंगल आएगा सिंगल नहीं डबल चाहिए अभी तो हालात हैं तेश गेंट पर जा तो आजाएं मीडियम पर आजाएं तो भी चलेगा लेकिन प्लीज यहां से इस पिनर को अटाओ को इस पिनर की गेंट पर ना शॉट लग रहे हैं प्रॉपर ना ही गैप में जा रही हैं फिर से यहां पर जाएंगे सिंगल आएगा यहां पर पांच रन आया है पांच के दो में एक बढ़ियां ओवर बंगला अफगानिस्तान के लिए तीन सो दस हो गया है प्रोजेक्टेटेड इसकोर एक बहुत ही सामान ने स्कोर जो मेरे खियासे अफगानिस्तान के लिए बहुत ही आसान होगा इस गीम में कम से कम चीज करना फिर से यहां पर दो रन आएंगे साथ रन आता हुआ यहां पर और पुरा हुआ है आधा मैच पुरा हो गया है हमारा आधी इनिंग हमारी दस और का जो गीमपली का हिस्सा होता है उसमें आधा पुरा हो गया 281 पर अटके हैं मेरे खियाल से इस वक्त थ्री हंडेट के आसपास होना था 296 के अब तो कम से कम होना था अभी भी स्पिनर का आटक जा रही है मतलब कि अभी भी आपको थोड़ा बहुत किस्मत के बरू से रहना होगा दो रन का कॉल है मैं चाहूंगा यहां पर डबल ही खेले हम लोग जब तक गेंज शॉट पिच टाइप की नहीं आधी तब तक हम लोग यही शॉट खेलेंगे ऑफसाइड लैक 50 गेदों में 51 रन जहां पर आपको 9 या 10 के स्ट्राइक रेट से खिलना चाहिए 9 या 10 रन पर ओवर के हिसाब से खिलना चाहिए यहां पर 6 बहुत मुस्किल से क्रॉस हुआ है यहां पर यह दिखाता है कि कितनी बढ़ियां की इनबाजी हुई है बांगला देश की तरफ से आम बॉल है बहुत ही अच्छा चाहर टाइमिंग लाजवाब लेकिन प्लेयर मौजूद है दो रन मिलेंगे या पर फिर से अब यह दो रन भी अगर लेते तो बारा साथ रन और मतलब अरे बाप रहे तब भी यहां पर अगर बारा के रन रेट से लेते हैं रन तो भी यहा आपको 14 15 के आसपास खेलना होगा 14 के वी उपर वाप रहे 14 के वी चौदा के आसपास जी हां 14 के आसपास एक्जेक्ट चौदा के आसपास कि देखते हैं किस तरह से करते हैं 350 थोड़ा सा मुस्किल लग रहा है यहां पर पॉसिबल है तेज गिंदबाई एक बार आ जाएं फिल्डिंग थोड़ी बहुत खोल जाए तो कुछ मौका क्रेट होगा वरना 350 इंपॉसिबल 330 पहुंच सकती है 330 आराम से 320 330 अब देखना हो है 10 से जादा रंद किसी ओर में आई यह नहीं अभी तक यह एक बहुत दी अफसोस की बात है कि छटा ओर आप खेल रही आपकी टीम और 10 के ऊपर पहुंचा ही नहीं एक बार में फिर से यहां पर सिंगल आठ के साथ ओर पुरा हुआ है यहांपर गुलबदी नई फाइनली तेज गेंद बाजा है हमें चार ओर का मौका है लेकिन बहुत बढ़ी है यहांपर हम डबल लेने की कोशिश करेंगे यहांपर रहमान है स्ट्राइक पर फिर से यह प्लेयर बीच में आ गया इतना दूर खेलने के बावजूद भी प्लेयर नजदीक आ जा रहा है मैं चाहूंगा थोड़ी से शॉट्पिच गेंद डाले है नहीं डाल रहे हैं जो चाहिए वो नहीं आ रही है हमारी किसमत में मैं थोड़ा और वाइट खेलता हूं थोड़ा और वाइट खेला है हमने इस बार बि वाइट खेलता है यह बीट हुए हैं लेकिन थोड़ा और वाइट खेलना था कोई बात पर नहीं चाहिए उपाए पहले ही हम लोग बंगलादेश की हलत खराब हैं यहां पर थोड़ी और ऊपर से यहां पर अग्रेसियू के चक्कर में गडबर हो रही है सब पर करना पड़ेगा अगर आपको रन बनाना है तो ये रिस्क लेने होगे आपको ये पढ़िया शॉट है लेकिन प्लेयर के हाथ गया है दो रन आएंगे याँ पर फिर से चो प्लानिंग किये हैदि तो और पीछे किलना होगा थोड़ा और पीछे किलना होगा टाइम बमझे अभी भी थोड़ा गलत हो रहे हैं और मेरी क्राइब से अच्छा होगा गलत हुए बनाफ लोड़ा काच aur लगाने की और उमीद करेंगे कि शॉट लगे जहां पर चाहते हैं लगना फिर से प्लेयर के पास जिया है लेट शॉट हो रहा है टाइमिंग कितना जल्दी और खेलू मैं यह नहीं समझ पा रहा है मैं लगबग लगबग गेन छूटते ही खेल ले रहा हूं शॉट उसके बा लेट आ रहा है दूसरी बाउंडरी से लगे और की अब पांगलादिस अगर यहां पर रिदम पकड़ लेती है तो मेरे ख्याल से लगाता है और पांडरी की बारिश हो सकती और फिल्डिंग चेंज हुई है अब मजाएगा खिलने में अब मजाएगा यहां पर मौका है दो दो और तीन और आगए तीन और बांगी के जो आ गए बिल्कुल ऐसे यहां गया तो काम हो जाएगा फिल्डिंग में कोई बदला उन्हें अच्छी बात है थ्री ट्वेंटी प्रोजेक्ट्रेड इसकोर हो गया है थ्री टैन था जो एक और पहले वो थ्री ट्वेंटी हो ग गेम में भी वो देख लो फिर से नॉर्मल फाय लगा दिया यार बैट्समैन अफगानिस्तानी प्लेयर कप्तान की तारीफ होगी यहां पर बीट कराया है यहां पर चार त्यांब बारा एक तीरा रन आता हुए अभी तक कि इस मैच का सबसे बढ़ियां हुआ है एक और बा बाकी है मेरे क्यास से इसके बाद दो और या तीन और तीन और बाकी होंगे साइड आँ दो और बाकी है बारा गेंदों में आपको चालीस रंड करना है मतलब 20 रंड पर ओवर मुस्किल है थोड़ा काफी मुस्किल है पांच चौके इस फिल्डिंग सेटप में लगाना एक मुस्किल टास्क है पॉसिबल है लेकिन मुस्किल टास्क है बहुत ही बड़ी है चली सुरुआत हुई है आपर पहली बाउंडरी लगी है अगर इसी तरह की गेंद आती रही तो बांगला देसी बैट्समेंट कर सकते हैं वो कमाल एक बहुत बहुत बढ़ी इनिंग की चु चुछा बीट बांसर नौबल देते तो मज़ा आ जाए नहीं वार्निंग दे के छोड़ा है कई बार नौबल देते हैं अगर बहुत जादा बाहर हो बहुत जादा बांसर गें तो नौबल भी देते इस बार तो भाई पूरे फॉर्म में बैट्समें बॉलर चौट पिस से डारिक बांसर पर आ गया है कि इस बार नहीं मैं मुदुल्ला यहां पर कोशिश कर रहे थे अच्छे रन बनाने की लेकिन जो आ रही थी वह इस तरह की नहीं थी कि अपने अच्छे चौट खेल पाएं पचास के नस्दीग भी थे और आउट वह यहां पर पहला विकेट ग नौ गेंदे हैं कितना फाइडा उठा पाती है वह देखना होगा फिल्डिंग सेट अप बहुत ही बढ़िया है यहां पर रन बनाना मुस्किल है लेकिन देखते हैं किस तरह से कर पाता है लगाया है फिर से एक बार अच्छा शौट दो रन मिलेगा यहां पर गेंदे डाइड बहुत कहीं है सौट में से कहला इस वर में किरन दो इन पर इसके बाद के मैं फिर से रिस्क ले रहा ह班 क्यों मतलब है नहीं बचने का कुछ अगर आपके आपके पांस को बीड होते हैं तीन पांच मेंसे तीन के लिड रॉत खेलिया आपने अब आप problème फिर से रिस्क ले रहा हूं है कुछ ऑप्शन है नहीं हमारे पास हम फिर से यहां पर प्लेयर के हाथ में जाएगा दूर रनाएगा फिर से नॉर्मल फाइव उन्हें पूरी तरह से रिस्ट्रिक्ट कर दिया है बांगला दे लेकिन आगे हैं अब 318 पर पहुंचे हैं अब कितने रन करेंगी आकरी और में तेज गेंद बाजर आइटम वाश्मॉलर हसन और बैटिंग में हसन विराज अपनी पहली गेंद खेलेंगे 6.49 का रन रेट है गेंद बढ़ियां है कैसे खेले हम लोग इसको बैक फूट पर खेलें चलिए देखते हैं बीट होते हुए वार्निंग दी है लेकिन बाई गेंद यहां पर वापस नहीं आएगी गड़ बढ़िये है या तो इस ट्राइक पर रह्मान होते है तो एक कि काफी लोग स्कुरिंग मैच रहा है यह मेरे किया से इस गीम के हिसाब से 318 अगर आप करते हैं टीम तो इस गीम के हिसाब से बहुत ही कम स्कूर है यह देखे प्लेयर के पहुच गया है दो रन लेंगे यहां पर छमता है हसन रह्मान हसन के हसन मिराज के स्ट्स में वो प जहां चाहिए जबाएं लेकिन इस बार भीहघए अगर मैं शाट करा डिरेटिरेक्चन देखना तो वहां नहीं माल रहा जहाया छेंडा कर कहीं और रहा है यहाँ पर फुल लेंद मैं इस बार रिस्क लेता हूं पूंकि दो दो चार रन आगे पाइई और इस बार आउट होंके अल्ली शॉट के लाता असन मिराज यहाँ पर चार तीन गेंद पाच में से यहाँ पर डॉट रही है आख्री ओवर का फाइदा नहीं उ से कम क्रॉस हो जाएगा जी नहीं सिंगल के साथ 324 का टार्गेट रखा है बांगलादेश ने मेरे ख्याल से अप्वारिस्तान के लिए आसान होगा चीज करना अगर कोई सर्प्राइजिंग बॉलिंग परफॉरमस नहीं दिख जाता तो तमी वित्पाल सांदार सेंचुरी ल किनबाजी की बात करें तो सकीबल हसन और रोबल हुसेन का बचना बहुत ज़रूरी अंत के मेरे किया से दस होगा नहीं इन दोनों को मिलने चाहें कम से कम आट होगा तो कुछ मौका क्रियेट होगा वरना तो फिर भाई अगर लोग खराब बॉलर रेटिंग के साथ हम करें तो ही टक्कर बनेंगी तो ही टक्कर बनेंगी क्योंकि पांगलादिस के पाद 90 वाले एक भी बॉलर है नहीं जो उनके सबसे टॉप बॉलर है वो 89-86 है सकी बलशन उसके पाद डायरेक्ट 81 पे जा रहा है तो फिर ऑप्शन बहुत लिमिटेन अभी सोर के बाद 140-146 हुआ ह साथ के रंडेट को पकड़के रखा है यहाँ पर हमने 140 किया था इन वन फटीशी चिक्स किया है यहाँ पर यह मदूला सेवन्टी रेटिंग यह बहुत कम रेटिंग और राउंडर्स की रेटिंग है यह यहां पर बंगलादेश के पॉलर्स की रेटिंग एक्सों बीस गेंडों में 124 लग रहा है अब देखना होगा और यहां पर शाकीब हसं को गेंदबाजी क्यों दे रहे हैं हमार सब्सक्राइब बनाएं हमसे कई गुना बैतर सुरुआ साकी बस ने तीन विकेट लिया मतलब की बाई सामने ओवर की है बीच में अरे यार शाकी बल हसन के सारे ओवर करवा दिया इन्होंने यह चीज तो गडबड होगी मैच में हसन मिराज का एक बाकी है से रोबल हुसन के चार बाकिया चले ठीक है रोबल हुसन का एक बचा है मुर्तजा यार फूरे प्लान पर चौपट कर दिया है कंप्यूटर ने लग होगी हमारे पास टॉप के बॉलर नहीं बचे हैं ग्रीन मीटर बहुत ही खराब होगा 60 गेंदों में 68 यह सबसे कम रण हम डिफेंड करेंगे अगर कर पाए तो यह अभी तक का सबसे मुस्किल मैच है हमारा वर्टकप का रण के हिसाब से डिफेंड के मामले में कि हमारे पास अच्छे बॉलर नहीं बचे हैं सामने जो टीम है वह एक बैट्समें सेट है दूसरा तो अभी नया आया है गुलपती नाइब कपतान है अच्छा कहलते हैं इस गेम में कई बार उन्होंने अच्छा कहला है हमारे सामने आज क्या करते हैं वह देखना होगा आज क्या करते हैं वह देखना होगा यहां पर गुलपती नाइब कपतान अफगानिस्तान के लो स्कॉरिंग मैच में रंचेस कर रही है यहां पर लो स्कॉरिंग मतलब सांट गेनों में अट-सट रंग करना है इसलिए लो स्कॉरिंग कह रहा हूं और इनके पांच विकेट कहलेंगे वो अगर उन्हें लगेगा ऐसा कि बाई गडबड होरी है मैच बहुत अच्छी गेंद है तो दिफेंस करनेंगे उसको दूसरी बात यह है कि 1-6 यहाँ पर पूरी गेम चेंज कर देगा एक 6 पूरी गेम चेंज कर देगा बलकि हम यहाँ पर दो विकेट भी ले देते हैं तो हालात कुछ जादा नहीं सुद रहेंगे साथ पॉइंट टू नाइन का है सुनने में बहुत अच्छा लग रहा है कि साथ का रिक्वाइर लेकिन जब स्कोर देखते हैं तो बहुत ही आसान लग रहा है 324 का पीछा कर रही अफगानिस्तान की टीम यहाँ पर 270 पर पांच किया है पहली ओर में यहाँ पर हमने जो डाली सिर्फ एक रनाया है एक अच्छी सुरुआत रोबल हुसेन की और यह फरक होता है जब आपके वाद अच्छी गेंदबाज हो और एक हाइस अच्छी रेटि पिछली बार जैसा दिया था अभी तो सही है ठीक थाग है कोई बहुत क्योंकि क्या है कि अभी यहां पर 6 बहुत पढ़ने वाले हमें गुलबदी नाइब के पास अच्छा मौका है लेकि ली हूँ किया है कि इन को यार क्यों अच्छा मौका था ऐसा मौका मिलता नहीं है जल्दी कि आपको खराब गीन आपको मिले इस पर खुल के शॉट लगा सके यह गीन भी आसान है यह गीन पर भी शॉट लगाना आसान है लेकिन डिफेंस होता हुआ मेरे ख्याल से अभी अफगानिस्तानी प्लेयर चैक कर रहे है अभी चैक करने क्यों गिदों में 16 गेंद अगली गीन खराब गेंद बहुत ही खराब गेंद गुलबदी नाइफ अब नहीं छोड़ेंगे मुझे लग रहा है फिर इससे छोड़ दिया है डिफेंस करके यहां पर तो गड़बड कर रहे हैं भाई यह तो गड़बड हो रही है गुलबदी नाइफ की बैटिंग बह दो आया है कि इन पाजी की बात करें तो फिर से रोबल हुसेन पर विश्वास दिखाना होगा इनकी ओवर बागी है तीन मेरे ख्याल से यहां तीन और बागी है यानि गड़बड होगा आखरी ओर में बिन गए क्योंकि हमारे पास दस ओवर का कोटे के लिए पांच ओर वा हां पर गड़बड हो सकता है हमसे ऐसा होगा तो हम नौवर के बाद को रेश्ट कराएंगे फ्लिक किया है कि इनको क्विक सिंगल लिया है और सफलता मिलते हुए अच्छा फ्लिक किया था शॉट इस्ट्राइक पर वापस से गुलबदी नहीं वाएं 10-17 गिंदों में 10 रं है खुद इस्ट्राइक लेंगे 40 गिंदों में 33 वह भी बहुत ही सोच समझी खिर रहे हैं दोनों बैट्समें मेरे क्या से समय चेक कर रहे हैं उन्हें भी पता है कि दो सिक्स भी अगर लग जाएंगे ना जो कमी है वह पूरी हो जाएगी तो रिस्क लेने की जरुबत नही गेन खराब नहीं थी गेन खराब नहीं थी लगबग हमने 12 गेने डाली है उनमें लगबग 6 या 7 गेने तो इससे खराब रहे होंगी और इसके बावजूद भी यहां पर 6 लगा है और पहला 6 लगता हूँ आज के पूरे मैच का जितना हमने गेम प्ले किया है उसका पहला 6 अगली गेन इस बार बच गए है अगर थोड़ा सा राइट लैप्ट हो जाता तो यह भी चार रन होता यानि कोशिज जा रही है गुलपदी नाइप भले सानते हैं लेकिन चत्रान यहां पर पूरी कोशिच कर रहे है रन बनाने की यह भी खराब गेन आखरी गेन इनकी यहां पर 10 रन दे दिया घूम फिर फिर बराबरी पर ला दिया अपने ओवर को अल्मोस्ष एक रन का फरक है वो तो हो गया है वह भी पूरा हो गया क्योंकि रन आये थे पहले सिंगल डबल भी आया हुआ है यानि एक्जेक्ट जादा हो गए यहां तो फिर बराबरी कर लि अग्रेशिव लगा रहे हैं अगर अग्रेशिव लगा रहे हैं तो दो चीज़े हैं और यहां पर अपील होते हुए अंपार ने नौट आउट का है क्यों भाई मुझे तो काफी क्रोज लगा है कॉल चैलेंज किया गया डिसियन को बंगलादेश के कप्तान के बाद इस सा लकिन नहीं है अगर नौबॉल है तो फिर समझो लेकिन गल बचके हैं एक्c इसका तो इंपक्त पड़ता है उसका है को कि सबसे बड़ी बात है कि इसके बाद जो बैसमें नहीं कि रेटिंग घटेंगी धी तीरे धीरे धीरे घटेंगी और हमारे घ्रीन मीटर उसका मतलब बढ़ेगा गुलबदी नाइक कपतान और तो इनका ग्रीन मीटर इसके बाद कि यहां पर खराब गेन डाल दी है साइथ पिछली की कमी पूरी हो सकती है इसके इन पर जाने दिया है गुलबदी नाइब ने संबल के खेल रहे हैं 38 गेंदों में तिरपन रन बहुत मुस्किल नहीं है यह टार्गेट क्योंकि जिस तरह की गेम है जिस तरह से बनाई गई इसमें कभी भी 2-3-6 लगा सकता है यहां पर देखना होगा दो रन का कौन ना दित अच्छा है चीने सिंगल में खुस है चार गीन डॉट गहीं उसके बाद पांच वी गीन पर रन लिया है चत्रान आये स्ट्राइक पर पिछली ओवर में चमतकार दिखाए थे कुछ उचे यह इनका आखरी ओवर होगा आट ओवर हो चुका है इनके चीहां यह आखरी ओवर होगा रोगल उसंद का 49 ओवर में हम इनको लाएंगे या फिर लास्ट ओवर में लाएंगे डिपेंड करता है सिच्वेशन पर 49 या 50 ओवर के बाद और रे इतनी बढ़िया गें थी यह प पर आव इस पर मार ले तो चले एक बार और मार दिया है हमने तो ऐसा ही काता है कि मार दे तो यहां तो सही में लगा दिया शौट और अफगानिस्तान का डगाउट खुश क्योंकि मेरे ख्यास से गुलबदी नाइब ने यहां पर जी नहीं अच्छा शौट लगाए इस ल पर तो नाइब ने रिस्क लिए 25 गिनों में 22 के फरक में इसी लिए इस गेम में मैं कह रहा था कि यार अनप्रेक्टेबल है जब लोग स्कुरिंग मैं डिफेंड करना हो तब हालत बहुत खराब होती है लेकिन बहुत करें तो करें क्या हम लोग यह खराब गेंदे हमने इसका किसमत से अंदर की तरफ डाली यानि खेलेगा ही खेलेगा बैट्समें डॉट किया है कि दस रन देच चुके हैं रोपल हुसेन सबसे बड़ी उमीद थी बांगलादेश की पिछली बार मॉर्तजा थ लान बार मॉर्तजा सबसे बड़ी उमीद है उनकी धुलाई हुई दिस पर रोमलb मॉर्तजा वापस से आया अटैक यह कंटिनु रहेंगे यह एक तरफ से कंटिनु रहने वाले इनके तीन वर बाकी है और पांच वर टोटल बाकी है तो हो सकता है कि यह 50 वर भी फेक हैं ऐसा भी हो सकता है देखें कि मैस की सिट्यूशन क्या है मेरे खिया से अगर फाइनल ओवर तक जाता है तो प्रेटीन के साब से मुर्तजा मेरे खिया से बहाँ मुझा जा सकती थी खेलने मचबूर कर रहा है मुझा अच्छी गिळवाज़ी आजी कर रहा है सबसे बड़ी बात है जो इनकी कि लाइन लान बढ़िया हो पहले भी चार-पांच गेन डॉन डाल चुके फिर एक रण दो रण दे चुके हैं लेकिन इस बार देखते हैं क्या होता है यह थोड़ा सा मिस कर गया है ग्रीन लाइन ऊपर चली गई है फ्लिक किया है गैप में गई है और चौक मिलता हुआ किस्मत किस्मत यहां पर चार लिखा था इस बार दो फिलिक किया था हलका सा हर बार फिक करते हैं लेकिन इस बास जो फ्लिक किया हो चार रण चला गया चैप में आर पचास की पार्टनर से पूरी औरिपर पचास गेनऄे क्याmara lethal किया था है एक ग्याया फ्राइट चल रहे है के दोनों की हमने जिस तरह से खेला था उसी तरह से खेल थोड़ा बहुत अब डाउन है और दूसरा फायदा यह है कि इनकी सुरुवात के जो चारीस और के बाद रनते हैं हमारे दोसो और तालिस थे इनके दोसो चपन अरे इस तरह के मौके नहीं गवाने होंगे मिलेगा नह यहां पर गड़बड की इसने प्लेयर ने यहां पर गड़बड की ए मौका गवाया है मैं तो कहता हूं यह भले ओक्ष्ण नहीं है लेकिन यहां पर लेकिए अग्रेश्यू शॉट जद्रान के बल्ले से लेकिन सफलता नहीं मिली है च्छे रन के साथ ओर पूरा होता चार ओर का खेल सिर्थ पाकी है वह खराब गेन खराब गेन और चद्रान के पास बढ़िया मौका है अपना पचास पूरा करने का सिक्स लगा कर लेकिन मिस किये हैं 45 पे पहुंच गये हैं गुलबडी नाइप भी थोड़ा सा धीरे हुए थे क्योंकि मुर्तजा की ओर खेल नहीं है कि नहीं लगी है यह आखरी डियरे सोगा हमारे पास हम चैक कर रहे हैं यहांपर एंपार की तरफ इसारा कर दिया है को कि डियरे स्वाइब बचाने का मतलब नहीं है कुछ और बहुत बड़ा कॉल होगा तो फिर यार एंपार खुदी आउट देते का भी यह क्यों नहीं दिया है आउट समझना मुस्किल है मदल ली गई अब देखते हैं क्या होता है आगे तो जो आहीं बल्ला आप देखिए पैर से आगे निकल चुका है पैर पहुंचा ही नहीं है बल्ला आगे चला गया है लेकिन फिर भी किस्मत साथ देते हुए यहांपर एज नहीं लगी है, नोट आउट देंगे एमपारे यांपर, और अफगानिस्तान यहांपर बिना किसी विकट की अभी तब, हमारे गेमपले में, पहले तो विकट कुवा है थे, लेकिन हमारे गेमपले का जो हिस्सा है, वहाँ पर एक भी विकट नहीं कुवारे, हाँ पर देंगी किस होचा ता उससे तो बहतर ही कर रहे है क्योंकि रॉब युस नहीं इना ने दी है रन दो रन दिये हैज है दो रन जो करेंगे एक क्रीन लाइन पर तो टैच है उप शॉट पर डिपंड करेगा डिफेंस किया इहां पर चार गिंद्र होगे चलिए जरना है जटरान क्या नहीं क्या करेंगे देखना होगा और नहीं कैप में चली गई है और सिंगली आता हुआ चलिए अच्छा है पांच गिंदों के बाद तीन रन आया है सिर्फ बढ़िया ओवर डा रहे हैं नचर ना लगे इनको किसी एक गिंद है संभाल के कर लो तो अच्छी बात है अच्छी गिंद ग्रीन लाइन हलका सा टच हुई है फिर से एक बार देख मुर्तजा सुरुआत ठीक ठाग हुई है देखते हैं शॉट कैसा खेलते हैं ग्राउंड शॉट ग्राउंड शॉट यहां पर लगता हुआ बत्तिस रन दूर है यहां पर और अठारा सत्रा गिन है हम तो मैस्टाइट तो कर दिया बंगलादेश से यह मानना पड़ेगा पि डंधियां फाइट बैक तो दिया है इस वरी शॉट किया है 12क Jimmy ऑपर चला गया 15 गेंदे 32 रन क्या होगा इस मैश मैं लोग शुट्री हैटि अब्ट की समस्ताट में इसा फॉर्द मैंश मेंद टरासे में खिया इस मैच में स्लोवर ब Сलोरी जा डाले है गड़ बड़ हो सकता है इस गेंद पर किसमत साथ देते हुए है प्लेयर पड़ा है वहाँ पर और सीधे उसके हाथों में गई है पांच गेंद एक बब फिर से क्या यह यह यॉरकर हो एहां मैडन ओवर होगी ग्रीन लाइन मिस्स कर गया है देखना होगा अमेरिका से अग्र पूरा किया चत्रान ने पच्पंद गेदों में पावन रण लेकिन चेके लिए इस ओवर में एक छक्का लगाने के लिए अफ़कानिस्तान टीम इतना भी वह नहीं होगी कि भाई यह कड़बर कर रहे हो मैं रोबल हुसंद को बुलाया जा रहा है हसन मिराज को थोड़ा स स्ट्राइक पर हैं पिछली गेंद की आखरी पिछली ओवर की आखरी गेंद पे शिक्स लगा था अब यहां पर क्या होता है यह खराब गेंद है रोबल उसे आउट ओफ फॉर्म ही लग रहे है मेरे को फ्लिक किया है लेकिन फिर से प्लेयर के हाथ में क्या यह मैच बंगल जाता हुआ यह क्या हो रहा है आखरी ओर में आप 25 नहीं कर पाएंगे नौ में 26 अल्मोस्ट 18 का रुन रिट होने वाला है और बहुत ही बढ़िया गेंद स्लोवर डाली है फुल लेंद गेंद है रोबल हुसेन की सिक्स तो नहीं लगा है इस चौका भी नहीं लगा है यहा पर 24 अधिक दो में 24 अब 6 लगने वाल है दो गेदो में मैं लिखके देता हूंगी एक सिक्स कंफर्म है एक सिक्स कंफर्म है और विकेट का भी मौका होगा हमारे पास यहां बाच चीत कर रहे हैं दो नो अठारा का रंडेट हो गया यहां पर तो बांगला देश ने भी गेंद ही खराब दी सिक्स ही लगने वाला था साफ साफ लग गया था उस पर अभी परफेक्ट लाइम से कोसो दूर दी यह अच्छी गेंद है ठीक ठाक गेंद है देखते हैं क्या होता है इस गेंद पर इवर स्विंग है ग्राउंड शॉट कोई रन नहीं चलिए छे गें दे अठारा रन बहुत ही बढ़िया गेंद परफेक्ट गेंद है देखना चाहूंगा मैं क्या शॉट खेलते ही है खेलना है अग्रेश्व शॉट और पहली ही खेंद पर जद्रान को पविलियन बेस दिया है यहां पर बहुत ही जबर्दस्त रुवाद इस मैच की 5 गेंद अठारा रन भी अब होगा क्या कि अफगानिस्तानी प्लेयर हरे एक गेंद पर सौट खेलने की कोशिश करेंगे यहां पर दे कि बहुत दुखी है जद्रान यहां तक ले आया था मैच को इससे अच्छी सुरुवात में था मैच लेकिन इनों धीरे खेल खेलके मैच बना द नहीं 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 चार गेंदे बारा रन चार गेंदे बारा रन मैं पहले ही काई की केम में डिफेंडिंग टीम हमेशा से पीछे रहती है अगर आप रंचेस करते हैं तो आसान होता है इसमें करना अरे डबल टैप हो गया गलती से अरे पाप रहे डिफेंस कर ले भाई और एडवान शॉर्ट में सिक्स लगता हुआ तीन गेंदों में छे रन गलती से डबल टैप हो गया था और उसका भरपूर फाइदा उटा है अब मुझे लगता नहीं कि बांगलादेस यहां पर वापसी कर सकती है राउंड विकेट आते हैं थोड़ा बात बदलाओ करना होगा यहां पर गिंदबाजी में बहुत होगी एक जैसे बहुत ही बढ़ियां ग्रीन लाइन टैच होई है देखना होगा तीन के दो में छे रन कर पाते हैं कि ने फ्लिक किया है और ट्विक सिंगल ले लिया है पांच रन यहां पर जद्रान आये जद्रान आये जो कि नए खिलाड़ी ओर यहां पर दगायों खुस है इसका मतलब की करता है कि सिंगल यहां पर जी नहीं गुलबदी नईजिग के 50 हो गये यहां पर इक सांधार पारी यहां पर बिल्बदी नईजिए पीछे थे इनका रेट रिक्वाइर रंडेडिय जो इनका बॉल और ग्रंद का डिफ्रेंस था वो एक दूसरे से अलग था ग्रीन लाइन पे तो रखा है मोर्तजा ने अपना काम किया इस गींद पर लेकिन बैट्समें जद्रान ने लगा दिया है और इसी के साथ अफगानिस्तान ने यह मैच चीत लिया है बहुत ही बड़िया फाइट बैक दिया यहां पर बंगलादेश ने लेकिन वह इनफ नहीं था वह इनफ नहीं था यहां पर यह मैच तो रियल किकट 19 में बंगलादेश हा रहा है और यह है स्कोर कार्ट साकी इसांदार पॉलिंग एकबार फिर से बैटिंग में तमें एकबाल और अफगानिस्तान की तरफ से पूरा टीम एफट डिकाए साथ पचास पावण इक्क्यावन पचास और बॉलिंग में भी ऐसा ही है तीन विकट एक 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 और बॉलिंग के कान इनोंने जीता है मैच मेर कि अब बनाग अफगानिस्तान को पहला मैच मेरे काशा है मेरी का घमपली का भी यह पहला ही मैं čथने तो यह था हमारा अफगानिस्तान वर्सेश पनला देश का मैच अगर रील मैच सी बात करेऊं थो इस वक्त एट सेवंतिन dijoन ब्रसेंट अफग के खिलाब हो सकता है क सर्प्राइज करें अफगानिस्तान यहां पर बंगलादेश को हराती है तो अफसेट ही कहलाएगा क्योंकि दोनों की रैंकिंग रेटिंग फॉर्म एक्सपिरियंस के इसाफ से बंगलादेश इस मैश को जीतना चाहिए भले रोमाचिक तरीके जीते हैं लेकिन जीतना मिलते हैं नेक्स टाइम तब तक के लिए बाइबाए